ब्रोग लेसनर ने खिला मौत का खिल स्मैक डाउन में मरते मरते बचे रोमन और उसोज ब्रोग की तवाही देख कर डरे और अपनी जान बचाने के लिए भागे रोमन जानेंगे सब कुछ जो कि आप ब्रोग लेसनर ने आज के स्मैक डाउन में तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा दोस्तों शो की शुरुआत ब्लेड लाइन की एंट्री से होती है फिर हैमन ट्राइबल चीफ को माइक थमाते हैं रोमन कहते हैं सब मुझे अकनॉलेज करो ये एक स्पेशल रात है हम रोड टू रसल मीनिया पर हैं ये पहली बार है जब मैडिसन स्क्वेर गाडन के बाद मैं ब्रॉक लेस्नर के सामने आऊंगा अगर लेस्नर आया तो मैं फिर से पहले की तरह उसका खून बहाऊंगा फिर हैमन अपने फोन में मैसेज बढ़कर रोमन को बताते हैं कि वैदर प्रॉब्लम्स की वजह से ब्रॉक स्मैक डाउन में नहीं आ पाएगा पर फैंस चाते थे कि ब्रॉक लेस्नर आये फिर रोमन बोले ब्रॉक मुझसे डर गया है मैं गॉड मोड में हूँ मेरी ग्रेटनेस डिफरेंट लेवल पर है पर इतने में ही हैमन ने जो कहा उसे सुनकर रोमन हिल गए हैमन ने बताया कि लेस्नर बस अरीना में आने ही वाला है ये सुनकर रोमन की फटकर चार हो गई वो तुरंत रिंग छोड़ कर बैक स्टेज खड़ी एस्यूवी की तरफ पहुचे पर वहां तो बीस्ट पहले से ही मौत का खेल शुरू करने के इंतिजार में बैठा था जैसे ही ब्लड लाइन के चारो मैन एस्यूवी में बैठे तो वहीं फॉर्क लिफ्ट में बैठे शेर ने हौन बजाया और फॉर्क लिफ्ट को एस्यूवी में ठोक दिया जिस वज़ा से फॉर्क लिफ्ट के सामान उठाने के दोनों पंजे एस्यूवी की खिड़कियों के काज को तोड़ कर अंदर घुस गए रोमन की रूख आप उठी क्यूंकि वो मौत से बस कुछ इंचिस की दूरी पड़ते बीस्ट को ये करने में बड़ा मजा रहा था उन्होंने एस्यूवी को उठा कर पलट भी दिया पर उससे पहले ब्लड लाइन एस्यूवी में से निकल चुकी थी जैसे ही रोमन और उसस जाकर ट्रक में बैठे शेर ने फिर से उनका पीछा किया पर तब तक ट्रक स्टार्ट हो चुका था ब्लड लाइन तो भाग गई पर ब्लॉक ट्रक का टूटा गेट अपने साथ लेकर रिंग में आए लेसनर के चैरे पर हसी और हुसा दोनों थे टूटे गेट पर हाथों को टेक कर ब्लॉक बोले रोमन तूने बाइपोलर बीस्ट को अनलीश कर दिया है तू मुझसे भाग सकता है पर दो हफतों के बाद रसल मीनिया में मैं तेरा बहुत बुरा हाल करूंगा आ रहा हूँ रोमन तेरे खून के लिए आ रहा हूँ वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें बिलीव इन गॉड और थैंक्स वर वाचेंग